Rkrstudy CTET point YouTube channel पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज की इस video में हम लोग चिंतन का जो प्रकार है मूर्त चिंतन और अमूर्त चिंतन, उसी के बारे में अध्ययन करेंगे। यह जो टॉपिक है इससे हम लोग का CTET के एग्जाम में या फिर टीचर का जो भी एग्जाम होता है उससे इससे प्रश्न आते हैं। मैं rajan kumar raushan स्वागत करता हूं आप सभी का rkrstudy ctet point YouTube channel पर। इस video को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि मूर्त चिंतन तथा अमूर्त चिंतन क्या होता है, इसी के बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं। video को शुरू करने से पहले हम लोग पहले ये जानते हैं कि इस video में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो कंटेंट के अगर कंटेंट की ओर अगर देखे जाए तो हम सबसे पहले इसमें पढ़ेंगे कि चिंतन क्या होता है, फिर इसके बाद पढ़ेंगे कि अमूर्त चिंतन क्या है, फिर मूर्त चिंतन क्या है और लास्ट में पढ़ेंगे कि मूर्त चिंतन और अमूर्त चिंतन में अंतर क्या है। इसके बारे में भी हम लोग इस video में अच्छे से अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि चिंतन क्या होता है, इसको यहाँ पर हम लोग पहले जानते हैं। तो चिंतन जो है वह एक मानव का स्वभाव होता है और जब मानव का मस्तिष्क, जब मानव किसी समस्या से ग्रसित रहता है तो उस समस्या के समाधान के लिए मानव के मस्तिष्क में गति क्रियाकलाप चलती रहती है जो हमारा चिंतन कहलाता है। और चिंतन जो स्टार्ट होती है वह किसी समस्या के आने से उत्पन्न होती है और उस समस्या के समाधान के लिए मानव का मानव जो है वो जो चीज़ें सोचता है वही पूरा का पूरा प्रक्रिया हम लोग को चिंतन के अंतर्गत आता है, उसी को हम लोग चिंतन बोलते हैं। चिंतन कई प्रकार के होते हैं, लेकिन हम लोग इस video में चिंतन के दो प्रकार मूर्त चिंतन और अमूर्त चिंतन के बारे में अध्ययन करेंगे। ConcreteThinking और AbstractThinking के बारे में ही अध्ययन करेंगे। हमने पिछले video में अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन के बारे में अध्ययन किया था, आप वहां से इसको पढ़ सकते हैं। अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन को मैंने आई बटन पे यहाँ पर video का लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। फिलहाल इस video में मूर्त चिंतन और अमूर्त चिंतन के बारे में पढ़ते हैं और देखते हैं सबसे पहले कि मूर्त चिंतन किसे कहते हैं और ये क्या होते हैं। तो मूर्त चिंतन के बारे में अगर देखा जाए, जिसको हम लोग अंग्रेजी में ConcreteThinking बोलते हैं, ये क्या होता है? तो मूर्त चिंतन जो होता है इसका सबसे पहला है, इसमें यह जो प्रक्रिया चिंतन की जो प्रक्रिया जहाँ से स्टार्टिंग होती है, फर्स्ट स्टेज जो होता है हमारा चिंतन का, वह होता है हमारा मूर्त चिंतन। यानी कि यह सबसे निम्न रूप होती है चिंतन की प्रक्रिया का। और इसमें क्या होता है कि जब कोई वस्तु प्रत्यक्ष रूप से दिखाई जाएगी तो उसको देख करके जो है बच्चे या फिर कोई वयस्क उसको अवलोकन करेंगे और उसके विशेषता गुणों को देखेंगे। तो इस प्रकार का चिंतन हमारा जो है मूर्त चिंतन के अंतर्गत आएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई एक फल दे दिया जाए, जैसे कि मान लीजिए एक सेब बच्चे के सामने रख दिया जाता है और उसके बाद बच्चे जो है सेब को प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं, तब जाकर के अवलोकन करते हैं कि सेब गोल है, इसका रंग इस तरह का है, ये उसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं। तो इस प्रकार के जब वो चीज़ों को स्पष्ट रूप से पहले प्रत्यक्ष देखेंगे तब उसके बारे में जानेंगे, तो ये होगा हमारा मूर्त चिंतन। यानी कि इसमें क्या है कि बच्चे वस्तु को प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं फिर उसके बारे में अवलोकन करते हैं। मूर्त चिंतन में क्या होता है कि जब कोई वस्तु सामने उपस्थित हो तो उसे देखकर या छूकर उसके बारे में बताया जाता है। इस प्रकार का चिंतन जो है वो कहलाता है हमारा मूर्त चिंतन, ConcreteThinking.
ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं मूर्त चिंतन के बारे में। तो मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि मूर्त चिंतन जो होता है वो छोटे बच्चे, पशु पक्षी द्वारा किया जाता है। यानी कि जो छोटे बच्चे रहते हैं वो चीज़ों को देख करके अवलोकन करते हैं, उसके बारे में जो है अपना एक भा, भावना को देते हैं, वहाँ पर अपना एक विचार को देते हैं। ठीक है, जब छोटे बच्चे रहते हैं वो चीज़ों को देख करके ही अपने विचारों को प्रकट करते हैं। ठीक उसी तरह से पशु पक्षी में भी क्या होता है कि वह भी मूर्त चिंतन ही करते हैं। मनोवैज्ञानिक का ऐसा मानना है कि छोटे बच्चे हो गए और पशु पक्षियाँ जितने भी हैं वो सारे के सारे मूर्त चिंतन करते हैं। आगे अब हम लोग बात करते हैं अमूर्त चिंतन के बारे में, उसको पढ़ते हैं कि अमूर्त चिंतन क्या होता है। अमूर्त चिंतन देखिए, इसको जो है इस प्रकार का चिंतन बताया गया है कि अमूर्त चिंतन जो होता है वह पूर्व ज्ञान पर आधारित चिंतन होता है। यानी पूर्व ज्ञान कहने का मतलब हमारा हुआ कि वैसा ज्ञान जो हमने पहले से जान रखा है और उसके आधार पर किसी भी नए चीज़ को जानने के लिए जो हम चिंतन कर, करते हैं वो हमारा होता है पूर्व ज्ञान पर आधारित चिंतन, और इसको बोलते हैं अमूर्त चिंतन। ठीक है, जैसे कि आप किसी भी चीज़ के बारे में पहले से जान रहे होते हैं और उस जान उसके आ, वो जो आपने पहले से जो चीज़ों को जानते हैं उसके आधार पर नई चीज़ आप जानने का प्रयास करते हैं, तो ये होता है हमारा अमूर्त चिंतन। उसके लिए जो आपने जो प्रयत्न किया, सोचा, चिंतन मंथन किया, वो जो चिंतन है वो आएगा हमारा अमूर्त चिंतन के अंतर्गत। जैसे कि इसका जो और भी आगे हम लोग देखेंगे तो अमूर्त चिंतन के लिए किसी वस्तु का प्रत्यक्ष रूप से सामने होना जरूरी नहीं है। जैसा कि हमने पढ़ा कि मूर्त चिंतन में वस्तु बच्चे के सामने रहेंगे प्रत्यक्ष रूप से, उसको देख करके बच्चे वहाँ पर बताएंगे, उसके बारे में चिंतन करेंगे। लेकिन अमूर्त चिंतन में ऐसा ज़रूरी नहीं होता है कि बच्चे के सामने जो है कोई भी वस्तु को प्रत्यक्ष रूप से सामने होना ज़रूरी होता है, ऐसा नहीं माना जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अमूर्त चिंतन का मतलब ही होता है कि जहाँ तक हमारे हम जिन चीज़ों को देख नहीं सकते हैं, मतलब देख सामने प्रकट भी नहीं हो, उसके बारे में भी सोचना हमारा अमूर्त चिंतन है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर हैं और कल्पना करने लगते हैं कि मान लीजिए हम चांद पे गए हैं तो वहाँ का माहौल कैसा होगा, ये ऐसा होगा। जैसे मान लीजिए वो तो बहुत दूर की बात हो गई, पृथ्वी का ही ले लें, आप अपने घर में हैं, आप एक मिनट में आप अपने स्कूल का इमेजिन कर रहे होंगे कि हमारे स्कूल में इस तरह के हैं, यहाँ पे ये चीज़ें हैं, ये चीज़ें हैं, तो आपको सामने वहाँ पर चीज़ें वहाँ पर नहीं मिल रही आपके। मान लीजिए आपके ब्लैक बोर्ड को सोचा, कभी चापाकल को सोचा, स्कूल की दीवार को देखा, तो ये चीज़ें आपके सामने प्रत्यक्ष नहीं है, फिर भी उसके बारे में आप सोच रहे हैं ना, उसके कलर कैसा है, वो कितना हाइट का है, कैसा दिखता है, तो इन सारे चीज़ें के बारे में जो आप सोच रहे हैं वो वस्तु आपके सामने नहीं है, फिर भी आप उसके बारे में चिंतन कर रहे हैं। तो इस प्रकार का चिंतन जो आएगा वो हमारा अमूर्त चिंतन के अंतर्गत आता है। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं कि इस प्रकार के चिंतन यानी कि अमूर्त चिंतन जो है बालक को उसकी बुद्धि एवं कल्पना शक्ति का उपयोग करना पड़ता है इस प्रकार के चिंतन को करने के लिए बालक को। ठीक है, अमूर्त चिंतन में बालक को क्या है कि उसके कल्पना को कल्पना शक्ति का उपयोग करना पड़ेगा और साथ ही साथ उसका जो बुद्धि है उसको भी इस्तेमाल करना पड़ेगा अमूर्त चिंतन करने के लिए। अगला जो है अमूर्त चिंतन का गुण वो है कि जब कोई वस्तु या समस्या प्रत्यक्ष रूप से सामने नहीं हो फिर भी उसके बारे में चिंतन करना अमूर्त चिंतन कहलाता है। जी बिल्कुल, यही तो हमारा इसका डिफिनेशन भी हो सकता है, होगा। और आपको जो है मैंने पहले ही बता दिया था कि वहाँ जो चीज़ें हमारे सामने नहीं है उसके बारे में भी कल्पना करना, उसके बारे में भी सोचना हमारा अमूर्त चिंतन कहलाता है। इसका एक उदाहरण की सहायता से हम लोग जो है स्पष्ट करते हैं अमूर्त चिंतन और मूर्त चिंतन को। उसके बाद जो है जो भी डाउट है वो शायद आप लोगों को क्लियर हो जाएगी। तो चलिए एक उदाहरण को लेते हैं इसको समझने के लिए। मान लीजिए कि एक बच्चा है और वो अपने पिताजी के साथ, देखिए ये एक छोटा सा बच्चा है, नन्हा सा बालक है, वो अपने पिताजी के साथ कहीं मान लीजिए बगीचे वगैरह में कहीं पे गया है, ठीक है। तो वहाँ पर बालक जो है एक कौवा को देखता है, तो पिताजी से पूछता है कि ये क्या है, तो उसके पापा उसको बताते हैं कि इसका नाम कौवा है, ये काले रंग का है, इसके दो पैर होते हैं, पंख से है, ये उड़ते हैं, मतलब कौवे के कुछ विशेषता को बताते हैं उनके पिताजी, ठीक है। फिर अगले दिन क्या होता है, फिर अगले दिन वो दोनों पिताजी और उसके बच्चे जो है बालक और अपने पिताजी के साथ फिर बगीचे में जाता है। तो उसके पिताजी पूछते हैं उस बालक से कि कल जो यहाँ पर एक पक्षी को मैंने तुमको दिखाया था वो कहाँ है, तो जो यहाँ पर अभी प्रेजेंट नहीं है, गौर कीजिएगा वो पक्षी अभी यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, लेकिन पिताजी पूछ रहे हैं अपने बच्चे से कि वो जो पक्षी जो मैंने कल ये तुम्हें यहाँ पर दिखाया था वो क, वो क्या था। तो बच्चे यहाँ पर सोचने लगता है, ठीक है, बच्चे सोचेगा थोड़ा देर, सोचने के बाद कहेगा कि वो एक कौवा था जिसका पंख पंख था, वो उड़ सकता था, काले रंग का था, दो पैर थे उसके, आँख थे, चोंच थे, इस तरह की चीज़ें जो है जो उसके पिताजी ने कल बताया था वो यहाँ पर बता रहा है वो उसको। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि चीज़ें उसके सामने प्रत्यक्ष नहीं है, फिर भी उसके बारे में यहाँ पर कल्पना करके अपने पूर्व ज्ञान यानी वो पहले जो कल जो सीखा है उस ज्ञान के आधार पर क्या है कि समस्या जो उसके पिताजी ने पूछा है प्रश्न को आप समस्या मानिए, उसका हल निकाल रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हुआ पहला स्टेज में कि ये प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर प्रेजेंट था, तब उसके पिताजी बताए कि ये देखो काला है, इसके दो पैर है, यहाँ पर आँख है, तब बालक ने यहाँ पर ची, चीज़ों को सीखा। तो ये आएगा हमारा मूर्त चिंतन में, किसके अंतर्गत आएगा, ये आएगा हमारा मूर्त चिंतन में, किसके अंतर्गत आएगा, ये मूर्त चिंतन के अंतर्गत आएगा। वहीं अगर दूसरी बात की जाए तो यहाँ पर क्या है कि प्रत्यक्ष रूप में यहाँ पर कौवा नहीं है, ये हमारा प्रत्यक्ष रूप में नहीं है, बच्चे सोच रहा है, कल्पना किया है अपने, कल आज जो है वो कल में गया है, पीछे की ओर गया है, और वो सोचा है, वो सोच रहा है कि कल जो मैंने देखा था वो कैसा था, और उसके बारे में अपने पिताजी को यहाँ पर बता रहा है, जो कि यहाँ पर कौवा प्रेजेंट नहीं है फिर भी उसके बारे में बता रहा है, कल्पना कर रहा है, चिंतन कर रहा है। तो इस प्रकार का चिंतन जो है वो आता है अमूर्त चिंतन के अंतर्गत, ठीक है। I hope कि आपने समझा होगा कि मूर्त चिंतन और अमूर्त चिंतन किसे कहेंगे और इसका क्या विशेषता और गुण हो सकती है। अब आगे हम लोग चढ़ते हैं सबसे लास्ट स्टेज में इस video के, वो है हमारा अमूर्त चिंतन और मूर्त चिंतन के बीच अंतर, उसको हम लोग देख लेते हैं। उसके बाद ये टॉपिक है वो हमारा पूर्ण रूपेण कंप्लीट हो जाएगा। तो मूर्त चिंतन तथा अमूर्त चिंतन में क्या क्या अंतर हो सकते हैं इसको हम लोग देखते हैं। तो चलिए इसके अंतर देखने के लिए सबसे पहले एक तरफ हम लोग मूर्त चिंतन लिखते हैं, दूसरी तरफ अमूर्त चिंतन कर देते हैं। आगे अब सबसे पहला जो इसका अंतर है वो देखिए कि मूर्त चिंतन में वस्तुओं का प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध होना आवश्यक है। जैसा कि आपने पहले भी यहाँ पर सुना है, मैंने बताया आप लोगों को कि मूर्त चिंतन में वस्तुओं का प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध होना आवश्यक है। उसको देख करके, छू करके बच्चे जो हैं उसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं, चिंतन करते हैं। लेकिन अमूर्त चिंतन में ऐसा जरूरी नहीं है कि वस्तु जो है बच्चे के सामने प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध हो, नहीं भी रहेगा फिर भी बच्चे उसके बारे में सोचते हैं। जैसे आपने कौवा वाला एग्जाम्पल को देखा, बच्चे के सामने कौवा नहीं था फिर भी जो है वो कल के ज्ञान के आधार पर वहाँ पर सोच के पिताजी को आंसर दे रहा है। ठीक है, चलिए दूसरा जो अंतर होगा इसमें कि मूर्त चिंतन प्रत्यक्ष ज्ञान पर आधारित होता है, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से जो ज्ञान होगा उसी पर आधारित है मूर्त चिंतन। वही अमूर्त चिंतन की बात किया जाए तो अमूर्त चिंतन है वह पूर्व ज्ञान पर आधारित है। जैसे बालक ने जवाब दिया अपने एक दिन पहले का ज्ञान के आधार पर अपने पिताजी को बताया कि यह कौवा है, जो भी चीज़ें बताया वो क्या था, अपने पूर्व ज्ञान पर आधारित था, जो उसने पहले सीखा है, पहले ज्ञान को अर्जन किया है, उसी के आधार पर वो अमूर्त चिंतन करता है। इसलिए अमूर्त चिंतन को बताया जाता है कि अमूर्त चिंतन जो है वह पूर्व ज्ञान पर आधारित होता है। आगे हम लोग देखेंगे कि मूर्त चिंतन से बालक के बुद्धि एवं कल्पना शक्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। मूर्त चिंतन जो होता है इससे बालक की बुद्धि और कल्पना शक्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि बालक जो चीज़ों को सामने से देख रहा है बस उसी को बारे में वो जानने का कोशिश करता है और जानता है। वो एक्स्ट्रा कुछ सोचता ही नहीं है, एक्स्ट्रा कोई दिमाग लगाता ही नहीं है जिससे उसके बुद्धि जो है वो तीव्र हो सके, कल्पना शक्ति जो है वो बढ़ सके। लेकिन अमूर्त चिंतन में क्या होता है कि बालक के बुद्धि एवं कल्पना शक्ति का विकास होता है। क्यों? क्योंकि जो चीज़ें प्रत्यक्ष नहीं है उसके बारे में सोचना, कल्पना करना, ये बुद्धि को और कल्पना शक्ति को बढ़ावा देता है। तो ये हमारा जो है मूर्त चिंतन और अमूर्त चिंतन के बीच कुछ अंतर को था। जैसे इसका जो है एक और अंतर, सबसे प्रमुख अंतर है कि मूर्त चिंतन जो होता है इसका संबंध भौतिक जगत से होता है। भौतिक जगत कहने का मतलब हुआ कि फिजिकल, उसके आकृति को देखेगा, मतलब कि प्रत्यक्ष रूप से देखा तो उसका संबंध हम लोग बोल सकते हैं कि भौतिक जगत से होता है। लेकिन अमूर्त चिंतन का जो है ये जो संबंध है यह होता है मानसिक जगत से, ये उसके मानसिक जगत से संबंधित होता है अमूर्त चिंतन हमारा, और मूर्त चिंतन जो है वह हमारा भौतिक जगत से संबंधित होता है। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट अंतर थी मूर्त चिंतन अमूर्त चिंतन के बीच, ConcreteThinking एवं AbstractThinking के बीच जो ये जो है कुछ महत्वपूर्ण अंतर थी। और हमने इस video में पूरे अच्छे से पूरे टॉपिक को कवर किया है मूर्त चिंतन अमूर्त चिंतन के बारे में। आप सभी को शायद यह video में अब आगे कोई दिक्कत ना आएगी इसको देखने के बाद। अगर आती है तो फिर से आप video को पॉज करके दोबारा देखिए, पीछे बैक जा करके, शायद आपको जो भी दिक्कत होगी वो कंप्लीट हो जाएगी फिर से।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अमूर्त चिंतन और मूर्त चिंतन को ही हमने पढ़ा। RKrstudy CTET point YouTube channel पर आप बने रहें लगातार, आपको जो है इसी तरह के और भी वीडियो मिलते रहेंगे। पहले से भी चैनल पे हैं और आगे भी अपलोड होती रहेगी, इसीलिए RKrstudy CTET point YouTube channel पर बने रहेंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए RKrstudy CTET point YouTube channel को। थैंक्स।